हाय फ्रेंड्स, मैं parvinderkhari। फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम जिनकी वीडियो रिकमेंडेशन है उनका नाम है हर्ष हैप्पी, और उन्होंने मुझसे जिस गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा है फ्रेंड्स, वो गेम खेली गई थी सन 1978 में, Krzysztof Panczyk, पता नहीं क्या, Matthias Schurade। फ्रेंड्स, इन दोनों खिलाड़ियों के बीच में ये गेम खेली गई थी, दोबारा मुझसे नाम लिया नहीं जाएगा। गेम मैं सही कहूँ तो गेम इस तरह की है कि एक मूव इसमें ऐसा आएगा बिल्कुल कॉपी बुक पजल लेवल का। आप जरा वीडियो पॉज कीजिएगा, मैं बता दूंगा। यहाँ डी फोर के साथ क्रिस्टोफ ने शुरू किया, Matthias ने यहाँ नाइट एफ सिक्स से खेला, देन सी फोर हुआ, E six, knight C three, D five, bishop G five, bishop E seven, E three, then castle. Simple opening moves. Rook आया सी वन स्क्वायर पर, सही बात है, रुक पहले सेंट्रलाइज करना चाहिए। White ने अभी तक अपने पीसेस डेवलप नहीं किए, थोड़ी प्रॉब्लम होगी। एच सिक्स बिशप पर अटैक, एक मूव बिशप को हटाने में लग गया। देन हुआ C six, then knight F three, knight at B goes to D seven, bishop आया डी थ्री स्क्वायर पर। Black और White दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से गेम मेरे ख्याल से कंप्लीट हो चुकी है। और बिल्कुल जो मैं सिंपल कई बार कहता हूँ कि आखिर ये सी फोर पॉन कब लेना चाहिए, तब जब White ने अपना बिशप डेवलप किया हो, क्योंकि सेम सिनारियो में डी टेक सी फोर करने के बाद bishop take C four four force हो जाएगा। ओपनिंग मूव में हालांकि इतना कोई एडवांटेज नहीं है, लेकिन स्ट्रेटजी है कि ठीक है एक ही पीस को दो बार टच करवा दो, ओपनिंग थोड़ा तो डिस्टर्ब हो। Knight D five, bishop action asking है, बिशप जी थ्री नहीं की है। Knight takes C three, B takes C three, then C five. चलिए ठीक है, इसके बाद अब White को मौका मिला, उन्होंने कैसल कर लिया है। फ्रेंड्स, यहाँ इस पॉइंट पर जिस तरह से गेम आगे बढ़ी है, जस्ट फॉर एक तुक्का पर्पस कह लो, यहाँ ए पॉन आगे पुश, उसके बाद बी पॉन, उसके बाद सी पॉन, ये एक स्ट्रेटेजी अच्छी हो सकती है। लेकिन Matthias ने सिंपल रखा, उन्होंने बी पॉन को आगे पुश किया। इरादा क्या रहेगा, शायद बिशप को कुछ इस तरीके से डेवलप करने का। खैर डी फाइव, White ने कहा कि ठीक है मुझे मौका मिल गया, पॉन आगे पुश कर देता हूँ। नाइट बी एट, Black अब यहाँ डेफिनेटली स्ट्रगल कर रहा है अपनी पीसेस को डेवलप करने में। अब ये जो नाइट मैन्यूवर आया, आखिर यहाँ से नाइट कहाँ जाएगा? मुझे लगता नहीं नाइट कभी आराम से डेवलप हो पाएगा, फिलहाल वाली कंडीशन में तो बिल्कुल नहीं है। उल्टा नाइट ई फाइव के ऑप्शन, यानी कि White को एक मौका मिल गया नाइट को बाहर डेवलप करने का। ए सिक्स अब किया तो सही फ्रेंड्स। चलिए ये जो नाइट यहाँ इस ई फाइव स्क्वायर पर आया है तो इससे होगा क्या, अगर सेक्रीफाइस दिया भी, अरे बिशप है ये, अगर बिशप ना होता तो बिल्कुल था। Knight takes F seven just एक टैक्टिकल फॉर्मेशन है। रुक टेक्स एफ सेवन होने के बाद डी टेक्स ई सिक्स, रुक पर अटैक होगा, और अब रुक जहां भी हटे उसके बाद डिस्कवर्ड चेक का सीन बनता है। तो ये मूव है इंपॉर्टेंट। Bishop dark square bishop ना हो तो पक्का अगले मूव में क्वीन गंवानी पड़ जाती Black को। चलिए कोई बात नहीं, जो नहीं है उसका क्या कहेंगे। अरे नहीं यार, उसमें तो रुकी हुआ आ जाएगा ना ई सेवन स्क्वायर पर, मैं भी क्या बेकार की बातें कर रहा हूँ।
खैर चलते हैं गेम पर। यहाँ खेला गया D takes E six, bishop takes E six, bishop takes E six, F takes E six. ये मेरे जैसा जो एवरेज बिलो एवरेज प्लेयर है वही सोचता है। मैं इसी बात में खुश हो जाऊंगा कि मैंने ओपोनेंट का एक आइसोलेटेड पॉन कर दिया है, उसी को लेकर स्ट्रेटजी तैयार करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि पीसेस फिर फिक्स हो जाएंगे ब्लैक, उसी का राउंड अबाउट है, उसका डिफेंस करने में लग जाएगा, उसमें कहीं भी मौका मिल जाएगा वहाँ अपनी गेम खेल जाओ, मतलब कुछ ना कुछ एडवांटेज ले जाओ। खैर सिंपल रखते हैं, क्वीन जी फोर, वही काम यहाँ क्रिस्टोफ ने किया। उन्होंने यहाँ सीधा सीधा पॉन पर अटैक बनाया, क्वीन सी एट, इसका डिफेंस हो गया क्योंकि क्वीन को सेवन्थ रैंक में ला नहीं सकते, नाइट आ चुका है परेशान करने के लिए। अब क्या करें, अनडिफेंडेड पीस क्या रुक कोने में रखा हुआ है, क्वीन ई फोर बिल्कुल सिंपल है, सबसे बढ़िया। अब डायरेक्टली यहाँ क्वीन पर अटैक है। फ्रेंड्स जैसे ही ये पॉन आइसोलेटेड हुआ है, सारी स्ट्रेटेजी उसके बाद बनी है। रुक को हटाना पड़ेगा या नाइट को हटाना पड़ेगा? नाइट को नाइट को नाइट को क्यों ना हटाए यार, नाइट को हटा ले तो बेटर था, लेकिन रुके ऐसा लगा ब्लैक को कि ठीक है यार हो गया मेरा काम, बढ़िया चीज़ है। लेकिन नाइट जी सिक्स फ्रेंड्स ये मूव है, यहाँ रुक पर अटैक है। पहले बिशप तो है ही है जो भी, और उसके बाद देखिए रुक जहाँ मर्जी हटे, लेकिन नाइट क्या करने वाला है, ये फॉग देने वाला है। जो भी पजल आने वाली है उसका मैं हिंट दे रहा हूँ एक तरह से। खैर अब ये रुक हटाना ज़रूरी है, रुक कहाँ हटे, एफ सेवन स्क्वायर बेटर था क्योंकि रिजल्ट मैं देख चुका हूँ, ये भी एक हिंट मान के चलिए जो पजल आने वाली है उसके लिए। खैर यहाँ पर खेला गया रुक एफ सिक्स, कोई बहुत बड़ा ब्लंडर नहीं है, लेकिन इस मूव के बाद एग्जैक्टली आप यहाँ इस वीडियो को पॉज करें, जस्ट एज अ पजल इसे समझने की कोशिश करें। और फाइनल मूव यहाँ Krzysztof Panczyk, पता नहीं क्या नाम है उनका, क्या था जरा गेस करने, गेस नहीं निकालने की कोशिश करें। चलिए अगर आपने निकाल लिया है तो बहुत बढ़िया है, लेकिन नहीं निकाला है तो आप यहाँ इस बिशप की पोजीशन को भी देखिए, इस फॉक की सिचुएशन को भी देखिए जो क्लियर है। अनडिफेंडेड क्या क्या है यहाँ पर, रुक और क्वीन, दो चीज अनडिफेंडेड है। ये बिशप भी अनडिफेंडेड हो जाता अगर इस पर रुक का डिफेंस, डिफेंस ना होता, तो यानी कि रुक को हटवा कर ये काम किया जा सकता है। तो फाइनल मूव था यहाँ क्रिस्टोफ का क्वीन ए एट, जिस मूव के चलने के बाद फाइनली मिथायस को रिजाइन करना पड़ गया। क्या कोई उम्मीद की जा सकती थी कि किसी भी तरह से ए एट स्क्वायर पर क्वीन को सेक्रीफाइस किया जा सकता है? कोई चांसेस नहीं है किसी भी तरह से। तो सबसे पहला रीजन तो यही, देखिए रुक से अगर क्वीन ली गई तो आपको ये फॉक तो नजर आ गई होगी, और ऐसा भी नहीं है कि नाइट यहाँ ट्रैप हो जाएगा, नाइट कूद के भाग जाएगा फटाफट एक मिनट में, ठीक है। तो बिशप यहाँ डाउन हो चुका होगा ब्लैक। तो क्या क्या कर सकते हैं, सबसे पहला काम जो कर सकते हैं वो है एक्शन सेक्रीफाइस का मान लेते हैं, बिशप को बचाने की कोशिश करते हैं। तो सीधी सी बात है क्वीन टेक्स बी सेवन, और उसके बाद बस क्वीन को कहाँ निकालेंगे यार, क्वीन पे तो निकाल, अच्छा नहीं नहीं क्वीन निकालने की जरूरत ही क्या है, चुपचाप ये फॉक दे दो फटाफट से और हो जाएगा उसके बाद काम। यहाँ ये नाइट लेने के लिए है तो सही, सीधा अगले मूव में नाइट ही लो ना, जरूरत ही क्या है।
खैर, और अगर यहाँ एक और मूव चल के देख लेते हैं, जैसे queen B seven, queen exchange की कोशिश है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम वही है जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। और सबसे बड़ी बात है, पहले तो आएगी check, knight takes E seven check. अब या तो क्वीन टेक्स ई सेवन कर लो, उसके बाद क्वीन को वापस भाग, अरे नाइट नाइट आने पड़ जाएगा उतनी देर में, तो किंग को मूव करना होगा। उसके बाद queen takes B seven, rook takes B seven, और अब बाहर निकाल लो अपने इस नाइट को सबसे बढ़िया तरीके से। खैर फ्रेंड्स, बहुत अच्छी गेम थी और स्पेशली इस मूव के लिए, क्वीन ए एट मूव के लिए तो तालियां भी बनती है। मुझे उम्मीद है फ्रेंड्स आप सभी लोगों को भी ये गेम जरूर पसंद आई होगी। तो आप लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.